दोस्तों, infosys की बात करें, स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। अब यहाँ पे देख लो कि रिजल्ट के पहले ये गिरावट क्यों हो रही है, तो उसके पीछे की जो वजह है उसको समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। रिजल्ट के अंदर क्या संभावना है और क्या infosys में खरीदारी का मौका आ चुका है या फिर इस समय infosys से निकल जाना चाहिए। पिछले दिनों infosys ने काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दिया, लेकिन अब आगे की क्या संभावना है, मार्केट एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। infosys जो पिछले एक साल में बहुत ज़्यादा करेक्शन के दौर में भी था, अब आने वाले इसमें एक नई तेज़ी की शुरुआत हो सकती है या फिर आईटी सेक्टर में गिरावट होगी। वैसे तो इस समय आईटी सेक्टर में निवेश का मौका बन रहा है क्योंकि इस समय एफआई भी आईटी सेक्टर में निवेश शुरू कर चुके हैं, तो क्या हमें भी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी लगभग साढ़े दस ग्यारह के आसपास का टाइम है। infosys की बात करें, स्टॉक की शुरुआत निगेटिव ही हुई 1471 पर, क्लोजिंग कल की 1474 के आसपास थी और ये दिन भर का हाई है। इसके बाद में गिरावट का माहौल बना तो 1442 का लो भी बना और इस समय स्टॉक लगभग नीचे की तरफ ही है। 1450 पर ट्रेड करा है स्टॉक 1.68% की गिरावट के साथ। बाजार तो इस समय पॉजिटिव है लेकिन infosys में काफ़ी दबाव देखने को मिल रहा है और इसके पीछे प्रॉफिट बुकिंग भी है। पिछले दिनों स्टॉक ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। आप देख सकते हो कि 13 जुलाई को स्टॉक 1365 के आसपास था, 2.4% की ज़बरदस्त तेज़ी बताई। फिर 14 जुलाई को स्टॉक 1425 तक चला गया, 4.5% की बम्पर तेज़ी बताई, यानी बहुत ज़बरदस्त दौड़ा स्टॉक। 17 जुलाई को फिर से उसमें प्रॉफिट बुकिंग आई थोड़ी सी और 1422 के आसपास स्टॉक आए, 0.2% की गिरावट थी। 18 जुलाई को स्टॉक ने फिर एक ज़बरदस्त छलांग लगाई और 1475 के स्तर पे 3.7% की बम्पर तेज़ी देखने को मिली और 19 जुलाई को स्टॉक ने 0.0% यानी लगभग फ्लैट क्लोजिंग दी है। अब आप ये समझ सकते हो कि पिछले 4-5 ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक ने जो तेज़ी बताई है वो बहुत ज़बरदस्त है, करीब 10% से ऊपर की तेज़ी है। और ऐसे में बड़े हैवीवेट शेयर में अगर 10% की तेज़ी बनती है तो लोग प्रॉफिट बुक करने को आ ही जाते हैं। पिछले 10 साल की इसकी परफॉर्मेंस देख सकते हो, 10 ईयर के हिसाब से 307% का इसने पॉजिटिव रिटर्न दिया है, यानी काफ़ी अच्छा रिटर्न है। 5 ईयर के हिसाब से भी 115% का इसका पॉजिटिव रिटर्न है, लेकिन 2 ईयर के हिसाब से देखें तो इसमें 6% की गिरावट है और 1 ईयर के हिसाब से भी स्टॉक अभी 4% डाउन है। बात अगर 6 मंथ की भी करें तो यहाँ पे आपको लगभग 5% की गिरावट देखने को मिलेगी, लेकिन पिछले 3 महीने में स्टॉक ने 18% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। सिर्फ अगर 1 मंथ की भी बात करें तो यहाँ पे हमने 11% की शानदार तेज़ी देखी है और पिछले एक सप्ताह में 6% की तेज़ी बनी है और वन डे के हिसाब से लगभग 1.64% की वापस गिरावट हो चुकी है।
अब यहाँ पे देखते हो कि क्वार्टर वन का रिजल्ट बहुत ही कम समय यानी हमारे सामने होगा और इस रिजल्ट के पहले अगर आप देखें तो जो मार्केट एक्सपर्ट है वो इस समय थोड़े से निराशा के साथ भरे हुए हैं। उनके हिसाब से जो रिजल्ट है वो इस बार सिंगल डिजिट में रहने की संभावना है। तो मार्केट एक्सपर्ट का कहना है कि जो ग्रोथ रिवेन्यू है वो सिंगल डिजिट में रह सकती है। तो इस बार जो रिजल्ट में दबाव देखने को मिलेगा, इसके पीछे जो वेज हाइक किया गया उसका असर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखते हो कि स्टॉक बॉक्स के जो यहाँ पे मार्केट एक्सपर्ट है ध्रुव, उनके हिसाब से जो डील कैंसिल हुई उसका भी इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो देख सकते हो कि बिजनेस भी कम हुआ, साथ में वेज हाइक किया गया, इस सब की वजह से ये जो रिजल्ट के अंदर वो सारी बातें देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे जो अंदाज़ा लगाया गया मार्केट एक्सपर्ट की तरफ से, उनके हिसाब से जो यहाँ पे देख सकते हो कि जो प्रॉफिट है उसमें 14 से लेके 18 परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पे वृद्धि देखने को मिल सकती है, लेकिन रिवेन्यू में यहाँ पे आपको कोई प्रकार की बढ़त देखने को नहीं मिलेगी और इसके पीछे वजह की जो इनके प्रोजेक्ट कैंसिल हुए उसका असर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखते हो जो मार्केट एक्सपर्ट का अंदाज़ा लगाया गया कि जो नेट प्रॉफिट है वो six thousand two hundred forty five point four crore rupees के आसपास रह सकता है, जबकि revenue thirty seven thousand eight hundred forty three point three crore rupees के आसपास रहने की संभावना व्यक्त की गई है बोर्ड के अनुसार। अब अगर पिछले एक साल की इसकी परफॉर्मेंस देखें तो देखो मार्च 2022 में thirty two thousand two hundred seventy six crore rupees का रिवेन्यू था और आप ये देख सकते हो कि मार्च 2023 में बढ़ के thirty seven thousand four hundred forty one crore तक पहुंच गया। लेकिन अगर दिसंबर क्वार्टर की बात करें तो revenue thirty eight thousand three hundred eighteen crore के आसपास रहा। तो यहाँ पे आपको ईयर ऑन बेसिस पे रिवेन्यू बढ़ता हुआ दिखाई देगा, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रिवेन्यू गिरा है, यानी क्वार्टर थ्री के मुकाबले क्वार्टर फोर में रिवेन्यू कम था। और इस बार भी अंदाज़ा लग रहा है कि रिवेन्यू लगभग वैसा ही होगा। प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2022 में five thousand six hundred eighty five rupees का प्रॉफिट था, जो मार्च 2023 में बढ़ के six thousand one hundred twenty eight rupees के आसपास पहुंच गया। और दिसंबर की बात करें तो यहाँ पे देख दो कि six thousand five hundred eighty six crore rupees के आसपास प्रॉफिट रहने की उम्मीद जताई है। तो यहाँ पे देख सकते हो सेम वही बात है कि ईयर ऑन बेसिस पे प्रॉफिट बढ़ा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आपको प्रॉफिट गिरता हुआ दिखाई देगा। अब इस बार जो अंदाज़ा लगाया गया कि six thousand two hundred forty five rupees के आसपास प्रॉफिट रह सकता है। अगर ऐसा ही रहा तो फिर देख सकते हो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी आपको प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखाई देगा और ईयर ऑन बेसिस पे भी प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखाई देगा और बिल्कुल अगर वैसी ही संभावना बनेगी तो जो गिरावट है यहाँ पे बिल्कुल थम जाएगी और फिर एक तेज़ी का दौर भी शुरू हो सकता है। यहाँ पे नेटवर्थ में भी वृद्धि थोड़ी सी हुई है। मार्च 2022 में जहाँ पे seventy five thousand three hundred fifty rupees के आसपास थी, वो मार्च 2023 में बढ़ के seventy five thousand four hundred seven rupees के आसपास पहुंची है। तो कुल मिला के रिजल्ट का इंतजार करना होगा जो बहुत ही कम समय में हमारे सामने होगा और उस बाद में रिजल्ट को हम अच्छे से एनालिस करेंगे। लेकिन जो अंदाज़ा लगाया गया वो बिल्कुल वैसा ही होता है, तो फिर आप समझ सकते हो कि इसमें गिरावट तो थमी जाएगी और फिर एक तेज़ी की संभावना बनेगी। सबसे जो बड़ी बात है कि इस समय एफ आई इन्वेस्टमेंट शुरू कर चुके हैं आईटी शेयरों में, क्योंकि आईटी शेयर ही ऐसे जो अभी भी बहुत ही कम प्राइस में मिल रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ बाजार ने ऑल टाइम हाई बना लिए और उनके हिसाब से दूसरे इंडेक्स से प्रॉफिट बुकिंग का मौका है और पैसा आईटी में लगाने की संभावना बन रही है। और ऐसे में ये सारा पैसा आईटी में आएगा तो स्टॉक डेफिनेटली दौड़ेगा। और इसमें वैसे अगर आप देखें तो ऑलरेडी पहले 1900 के ऊपर स्टॉक जाके आ चुका है, इस समय 1400 के आसपास है, तो ऊपरी प्राइस से ही काफ़ी नीचे है। तो ऐसे में आने वाले समय इसके आराम से 2000 होने की संभावना तो बनी जाती है और इसीलिए यहाँ पे निवेश आएगा जरूर। और इसके बीच में देखें तो कल हमने डिस्कस भी किया, आप देखें तो एक बड़ी इनको डील मिली है, बहुत ही शानदार, करीब टू बिलियन डॉलर की काफ़ी बड़ी डील है। और ये देख सकते हो कि ए वन डील जो इन्होंने साइन किया फाइव ईयर के लिए, ये इसे एक तरह से गेम चेंजर साबित हो सकते हैं infosys के लिए। तो यहाँ पे देखो कि infosys ने कहा कि उन्होंने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट ऑटोमेशन सर्विस के लिए अब फाइव ईयर के लिए इन्होंने एक डील साइन की है करीब टू बिलियन डॉलर की। तो यहाँ पे इस डील के माध्यम से देखें तो डेवलपमेंट, मॉडर्नाइजेशन और मेंटेनेंस का काम संभालेगी कंपनी आने वाले पाँच साल के लिए। तो यहाँ पे देखते हो कि जिस तरह से जियोपॉलिटिकल टेंशन शुरू है पिछले एक डेढ़ साल से, रसिया यूक्रेन का युद्ध शुरू है, आप समझ ही सकते हो। इसके अलावा इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, उसके बावजूद भी ये जो ग्लोबल मार्केट में काम करने वाली कंपनी infosys ने पिछले तीन साल का आरओई का ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा मेंटेन रखा, वो करीब 29.4% के आसपास है। इसके अलावा 58.8% का हेल्दी डिविडेंड पे आउट किया है, जो इसके लिए एक मजबूती का सबूत है। इसके अलावा अगर हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो मार्च में देखिए तो इसकी प्रमोटर की होल्डिंग 15.14% के आसपास रही है, जो दिसंबर में 15.11% के आसपास थी। तो प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग कुछ बढ़ाई है, कोई भी इनका गिरवी शेयर नहीं है। एफआई की बात करें उनकी 36.29% की होल्डिंग थी दिसंबर में, मार्च में 35.09% हुई, थोड़ी सी होल्डिंग घटी है। इस बार जून क्वार्टर के आंकड़े हमारे पास आए नहीं है, होल्डिंग आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी डेफिनेटली। डीआई की बात करें उनकी 32.38% की होल्डिंग थी दिसंबर में, जो मार्च में बढ़ के आप देख सकते हो कि यहाँ पे 33.46% तक चली गई है। तो काफ़ी अच्छा डीआई ने निवेश किया है। म्यूचुअल फंड ने भी अपनी होल्डिंग को बढ़ाया, आप देख सकते हो 17.71% के आसपास होल्डिंग थी दिसंबर क्वार्टर में, जो मार्च में बढ़ के 18.28% तक आ गई। तो अच्छा खासा म्यूचुअल फंड का भी निवेश बढ़ा है। जनरल पब्लिक के शेयर भी थोड़े से बढ़े, 16.22% की होल्डिंग थी दिसंबर क्वार्टर में, जो 16.31% तक पहुंच गई है इस क्वार्टर में। तो कुल मिला के देखते हो कि ये शेयर होल्डिंग पैटर्न का इशारा है कि आपको एक लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर infosys में निवेश करना चाहिए। ये आने वाले समय डेफिनेटली आपको मालामाल कर सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.